आखिरकार नागरिक संशोधन कानून यानी CAA lagu हो चुका है। जी हां, आज modi सरकार ने अधिसूचना जारी की और इसी अधिसूचना के साथ आखिरकार पूरे देश भर में CAA lagu हो चुका है। आपको बता दें कि ये कानून लंबे अरसे से अटका हुआ था। साल 2016 से न जाने कितने बार कभी लोकसभा में पारित हुआ तो राज्यसभा में अटका और कभी दोनों जगह से पारित हुआ, लेकिन ये लागू होते होते रह गया। और हमने देखा था कि पिछले बार भी हमने देखा था साल 2019 में जब ये लागू होने ही वाला था, तब उस वक्त देश भर में प्रदर्शन इसी नागरिक संशोधन कानून को लेकर देखने को मिला था। जगह-जगह विरोध प्रदर्शन भी किया गया था, कोई इसे सपोर्ट कर रहा था तो कोई विरोध कर रहा था। और CAA जो लागू हुआ है वो इस वक्त पर हुआ है जिस वक्त अभी लोकसभा चुनाव महज कुछ ही समय में आने वाला है और तारीखों की घोषणा महज एक हफ्ते के अंदर ही होने वाली है। और इससे पहले ही modi सरकार ने ये बड़ी घोषणा की। आज शाम को सभी की नज़र टिकी हुई थी कि modi सरकार आखिर क्या, pm modi क्या कुछ ऐलान करेंगे, और जिसके बाद खबर आई कि आखिरकार CAA lagu हो चुका है। आपको याद होगा कि जितने बार भी बीजेपी यहाँ बंगाल, पश्चिम बंगाल में पहुंची, यहाँ पर कई सभाओं को संबोधित करते हुए, चाहे वो pm हो, amit shah हो, बार बार यही दोहराते रहे कि CAA lagu होकर रहेगा। और इसी बीच हम देख रहे हैं कि लोकसभा चुनाव आने से पहले modi सरकार ने कुछ ऐसा ही कर दिखाया। आपको याद होगा कि साल 2016 में जब, जब इस कानून को बनाया गया, ये लोकसभा में, लोकसभा से तो पारित हो चुका था, लेकिन राज्यसभा में जाकर अटक गया था। और उसके बाद हमने देखा कि जो साल 2019 में लोकसभा चुनाव के कारण उस वक्त ये लागू होते होते रह गया था। और उसके बाद हमने देखा कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों जगह से पारित होने के बाद जो दिसंबर है, दिसंबर के बाद हमने देखा कि जिस तरह से कोरोना, कोरोना आया और ये लागू होते होते बस रह ही गया। और इसी बीच जब ये लोकसभा चुनाव यानी साल 2024 का आगाज हो चुका है, लोकसभा चुनाव से पहले ही pm modi ने ये जो घोषणा की है, जो विरोध प्रदर्शन उस वक्त देखने को मिल रहा था, कितना सपोर्ट इस कानून को मिलता है, ये तो देखने वाली बात होगी। आपको बता दें कि इस कानून के मद्देनजर नागरिक से जुड़े कई नियम हैं, जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए जो अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं, अगर वो 31 दिसंबर 2014 या फिर उससे पहले से अगर आए हैं, अगर उन्हें, अगर उसके बाद आए हैं तो फिर अगर 5 साल उन्हें पूरे हुए हैं तो फिर, तो फिर उन्हें नागरिकता दी जाएगी भारत की। बता दें कि इसी CAA को लेकर जो ये घोषणा हुई, उससे पहले ही सीएम mamata banerjee नबान्न में एक बैठक कर दी थी। सबकी नजर भी उस वक्त टिकी हुई थी कि mamata banerjee CAA को लेकर क्या कुछ कहने वाली थी, जिसे, जिसके बाद हमने देखा कि mamata live आकर, फेसबुक लाइव आकर वो सीधे कटाक्ष करती है pm modi को लेकर, CAA को लेकर भी कई मुद्दों पर बातचीत करती है। हमने देखा था कि पिछले बार भी जब लागू होने ही वाला था और उस वक्त भी mamata banerjee इसके विरोध में उतरी थी।
यहाँ पर हमने देखा था पश्चिम बंगाल में जगह जगह विरोध प्रदर्शन यहाँ देखने को मिले थे। केवल पश्चिम बंगाल ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में जगह जगह ये प्रदर्शन हमने देखा था। लेकिन कहीं कहीं वह हमने देखा कि कोई सपोर्ट करता हुआ नजर आता रहा तो कोई विरोध करता नजर आ रहा है। और आज जिस तरह से ये नियम आखिरकार लागू हो गया है तो आगे चलकर राजनीति में क्या उथल-पुथल पिछले बार की तरह होती है या फिर इस कानून को सपोर्ट मिलता है, इस पर सभी की नज़र टिकी हुई है। और आपकी क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताएं। इसी तरह पल पल के अपडेट के लिए बने रहिए digital khabrilal के साथ। खबरें आपकी नज़र हमारी।